Hello friends, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे चैनल ecohill agri में। तो आज हम पढ़ेंगे क्या, आज हम क्या discuss करेंगे soil के basic concept के बारे में। पिछले video में हमने discuss किया था soil science के कंसेप्ट के ऊपर, तो आज हम discuss करेंगे soil के ऊपर। soil के basic concept क्या है, soil कहते किसे हैं, ठीक। तो अपनी video को स्टार्ट करते हैं। तो friends, soil word जो है वो एक लैटिन वर्ड से डिराइव हुआ है, यानी एक लैटिन वर्ड से उसे बनाया गया है soil वर्ड को, ठीक। तो वो कौन सा लैटिन वर्ड है? वो लैटिन वर्ड है solum, S O L U M, solum, ठीक है। सोलुम एक क्या है, एक लैटिन वर्ड है जिससे soil वर्ड को, soil टर्म को बनाया गया है, ठीक। अब सोलुम का मीनिंग क्या होता है, है ना। सोलुम का मीनिंग होता है, यानी S O L U M जो है उसका मीनिंग होता है, लैटिन भाषा में अगर हम पढ़ेंगे तो सोलुम वर्ड का मीनिंग जो होता है वो होता है लेयर और फ्लोर। यानी कि जैसे हम बिल्डिंग बनाते हैं ना, floor by floor, first floor, second floor, third floor, वैसे ही फ्लोर, ठीक है। यानी कि soil के पास भी अपना फ्लोर होता है, अपना लेयर होता है। तो soil के पास कितना लेयर होता है? फाइव, मेनली फाइव होते हैं layer, O A B C and R, ठीक है। ये अभी नहीं पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे हम किस टॉपिक में, horizon of soil में। तो बेसिकली हम क्या जाने अभी कि सोलुम एक वर्ड है, एक लैटिन वर्ड है जिससे soil वर्ड को डिराइव किया गया है, जिससे soil वर्ड को बनाया गया है। अब सोलुम का मीनिंग क्या होता है, लेयर और फ्लोर। अब बहुत सारे लोग, डिफरेंट डिफरेंट पीपल soil को अलग अलग नामों से पुकारते हैं, ठीक। जैसे कि हम लोग soil को soil बोलते हैं, तो वैसे ही soil साइंटिस्ट soil को soil ही कहता है, है ना। और जियोलॉजिस्ट जो है soil को फ्रेगमेंटेड रॉक कहता है। फ्रेगमेंटेड रॉक का मतलब टूटा हुआ रॉक, यानी कि छोटा छोटा पार्टिकल, रॉक का छोटा छोटा पार्टिकल। मैंने आपको पहली video में बताया था, अगर आपको ध्यान में हो, कि soil जो है वो रॉक से टूट कर बना है, ठीक है। वेदरिंग प्रोसेस के थ्रू रॉक्स का ब्रेकडाउन हुआ है लाखों सालों में, और फिर लाखों साल बाद वो लास्ट स्टेज soil बना है। यानी कि ये एक पार्ट है टूटे हुए रॉक का ही, इसीलिए जियोलॉजिस्ट जो है soil को फ्रेगमेंटेड रॉक ही कहते हैं, ठीक है। अब जियोलॉजिस्ट कौन है? जो जियोग्राफी से पीएचडी, एमएससी वगैरह करते हैं और जियोग्राफी पे रिसर्च वगैरह करते हैं, उसे हम जियोलॉजिस्ट कहते हैं, ठीक। अब इंजीनियर, इंजीनियर लोग इसे क्या कहते हैं? इंजीनियर लोग इसे soil को अर्थ के नाम से पुकारते हैं, ठीक। अब इकोनॉमिस्ट इसे क्या बोलता है? इकोनॉमिस्ट इसे लैंड बोलता है, है ना। soil को इकोनॉमिस्ट क्या बोलता है? लैंड बोलता है।
अब थोड़ा सा आगे देख लेते हैं कि जब से ये soil science हमारे अर्थ में स्टार्ट हुआ, जब से soil science की स्टडी स्टार्ट हुई हमारे पृथ्वी पर, है ना, अर्थ पर, जब से उसकी स्टडी स्टार्ट हुई, साइंटिफिक स्टडी स्टार्ट हुई, है ना, जब से लोग उसे पढ़ना चालू किए, तो मेनली दो ही कंसेप्ट soil के बारे में, कितना कंसेप्ट, मेनली दो ही basic concept soil के बारे में सामने आया। तो पहला कंसेप्ट है कि soil को जो है एक नेचुरल बॉडी की तरह माना गया है, soil को एक नेचुरल बॉडी की तरह कंसीडर किया गया है कि यह एक नेचुरल बॉडी है। क्या soil एक नेचुरल बॉडी है जो कि बायोकेमिकली वेदर्ड है। वेदर्ड का मतलब ये वेदरिंग प्रोसेस से बना है, है ना। रॉक्स टूटते गया, ब्रेक डाउन होते गया, ब्रेक डाउन होते गया, और लाखों करोड़ों साल बाद soil बना है, ठीक। और ये बायोकेमिकली क्या लिखा हुआ है, अगर हम वेदरिंग चैप्टर पढ़ेंगे, है ना, उसका एक ब्रीफ नॉलेज मैं दे देता हूँ कि वेदरिंग जो होता है तीन मेथड से होता है, ठीक। एक बायोलॉजिकली, एक फिजिकली, एक केमिकली। वही तीन मेथड्स के कारण, बायोलॉजिकली, केमिकली, फिजिकली के कारण वेदरिंग जो हुआ उससे जो नेचुरल बॉडी तैयार हुआ है, पहला कंसेप्ट यही है, उसे soil माना गया है, ठीक है। और ये नेचर द्वारा ही बना है, soil हम लोगों ने तो बनाया नहीं है, तो ये एक नेचुरल बॉडी है, यानी ये नेचर के द्वारा ही बनाया गया है, यानी हम इसे प्रोडक्ट ऑफ नेचर भी बोल सकते हैं। तो वही लिखा हुआ है फर्स्ट वन कंसीडर, यानी कि पहला कंसेप्ट जो है क्या कंसीडर किया गया है, soil को कंसीडर किया गया है एक नेचुरल बॉडी के तौर पर। यानी soil एक नेचुरल बॉडी है जो कि तैयार किससे हुआ है, बायोकेमिकली या फिर फिजिकली वेदरिंग प्रोसेस से तैयार हुआ है, एंड प्रोडक्ट ऑफ नेचर, और ये नेचर का एक प्रोडक्ट है। यानी बेसिकली हम इसमें क्या पढ़ रहे हैं, रॉक्स वगैरह के बारे में पढ़ रहे हैं, ओरिजिन ऑफ soil के बारे में पढ़ रहे हैं कि soil एक नेचुरल बॉडी है, ये कैसे तैयार हुई है, रॉक से तैयार हुई है, रॉक से फॉर्म हुई है, और किस प्रोसेस के थ्रू, वेदरिंग प्रोसेस के थ्रू। ओरिजिन ऑफ soil के बारे में इसमें बताया जा रहा है फर्स्ट कंसेप्ट में, ठीक। फर्स्ट कंसेप्ट होप समझ में आ गया होगा। अब सेकेंड कंसेप्ट की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, सेकेंड कंसेप्ट क्या बोलता है कि soil को जो है कंसिडर किया गया है एक नेचुरल हैबिटेट की तरह। हैबिटेट का मतलब कि निवास स्थान, जैसे कि मैं बिहार में रहने वाला हूँ, यानी मेरा हैबिटेट बिहार हुआ, ठीक। तो soil को कंसिडर यहाँ पर किया गया है नेचुरल हैबिटेट की तरह, यानी कि soil एक निवास स्थान है, ठीक है। उसमें कई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, प्लांट वगैरह रहते हैं, वो मैं बाद में बताऊंगा। तो soil क्या है, एक नेचुरल हैबिटेट की तरह कंसिडर किया गया है, यानी कि soil शेल्टर प्रोवाइड कर रहा है बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स को। मीन्स soil जो है यहाँ पे हैबिटेट की तरह काम कर रहा है, है ना, एक निवास स्थान की तरह काम कर रहा है, यानी कि soil का यहाँ पे फंक्शन दिखाया जा रहा है, soil का यहाँ पे फंक्शन बताने की कोशिश की जा रही है, यानी कि soil कैसा काम कर रहा है, soil एक हैबिटेट की तरह काम कर रहा है, है ना। किसके लिए, for plants and other living organisms जो इसके अंदर रहते हैं, जैसे micro organisms, nitrogen fixing bacteria वगैरह। तो ये इसमें बेसिकली हम क्या पढ़ रहे हैं, इसमें बेसिकली क्या बताया जा रहा है, इसमें बेसिकली फंक्शन ऑफ soil के बारे में बताया जा रहा है, soil का क्या फंक्शन होता है उसके बारे में बताया जा रहा है। फर्स्ट कंसेप्ट में क्या बताया जा रहा था कि फर्स्ट कंसेप्ट में ओरिजिन ऑफ soil के बारे में बताया जा रहा था, लेकिन सेकंड कंसेप्ट में क्या बताया जा रहा है? सेकंड कंसेप्ट में बताने की कोशिश की जा रही है किसके बारे में? फंक्शन ऑफ soil के बारे में, soil कैसे काम करता है। इसी दो कंसेप्ट पे, ये दोनों basic concept है। जब से स्टडी स्टार्ट हुआ, साइंटिफिक स्टडी soil का स्टार्ट हुआ है ना, तो ये दो कंसेप्ट ही सामने आए हैं। ठीक, अब इन्हीं दोनों कंसेप्ट के बेसिस पे soil स्टडी के मेनली दो अप्रोच होते हैं। ठीक, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं कि जो पीपल या फिर जो लोग soil का स्टडी करता है, soil का साइंटिफिक स्टडी करता है, वो दो भागों में बट गए, वो दो ग्रुप में क्लासीफाई हो गए। पहला ग्रुप है pedology एंड सेकेंड ग्रुप है edaphology, या फिर हम बोल सकते हैं पहला अप्रोच है pedology एंड सेकेंड अप्रोच है edaphology. अब देखिए फ्रेंड्स, जो साइंस के बारे में डीपली नॉलेज रखता है, जो साइंस के बारे में डीपली पढ़ता है और वो साइंस के बारे में खूब रिसर्च भी करता है, तो उसे क्या कहते हैं हम? साइंटिस्ट। वैसे ही जो pedology के बारे में पढ़ेगा, pedology की स्टडी करेगा, pedology के बारे में रिसर्च वगैरह करेगा, उसे हम क्या कहेंगे? पेडोलॉजिस्ट। जैसे साइंस का होता है साइंटिस्ट, वैसे ही pedology का क्या होगा? पेडोलॉजिस्ट। यानी उस आदमी को क्या कहेंगे जो pedology के बारे में पढ़ता है, pedology के बारे में रिसर्च करता है, उसे पेडोलॉजिस्ट। और वहीं जो आदमी edaphology के बारे में पढ़ता है, edaphology के बारे में स्टडी करता है, उसको हम कहेंगे क्या? इडाफोलॉजिस्ट। अब pedology जो है वो फर्स्ट कंसेप्ट पे बेस्ड है, यानी कि फर्स्ट कंसेप्ट क्या था? ओरिजिन ऑफ soil. यानी pedology में हम क्या पढ़ेंगे? ओरिजिन ऑफ soil के बारे में ही पढ़ेंगे, है ना, यानी रॉक्स वगैरह के बारे में पढ़ेंगे और रॉक्स से कैसे soil फॉर्मेशन होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक, इसीलिए स्टडी ऑफ रॉक्स को हम pedology के नाम से भी जानते हैं, है ना। एंड सेकेंड अप्रोच है edaphology. Edaphology जो है वो सेकेंड कंसेप्ट पे बेस्ड है। ये सेकेंड कंसेप्ट क्या बोल रहा था? सेकेंड कंसेप्ट बता रहा था कि फंक्शन के बारे में, soil कैसे काम करता है, है ना। तो edaphology में वही हम पढ़ते हैं कि soil कैसे काम करता है, फंक्शन ऑफ soil के बारे में स्टडी करते हैं, उसमें कौन कौन से न्यूट्रिशन रहते हैं, soil कैसे काम करता है, soil कैसे न्यूट्रिशन अपटेक में हेल्प करता है, कैसे उसमें plant organisms, micro organisms, animals वगैरह जीवित रहते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स वगैरह वहाँ पे जिंदा रहते हैं। इसके बारे में हम यहाँ पे edaphology में पढ़ते हैं। यानी कि मेन मेरा यहाँ पे क्या है, edaphology ही है, बिकॉज soil का अधिकतम पार्ट, soil का ब्रॉड कंसेप्ट, soil का मैक्सिमम पार्ट जो होता है हम edaphology में ही पढ़ते हैं। और pedology में क्या पढ़ते हैं? बस रॉक्स के बारे में और रॉक्स से कैसे soil बनता है उस कंसेप्ट को हम pedology में पढ़ते हैं। लेकिन edaphology में soil की फिजिकल प्रॉपर्टी, soil कैसे काम करता है, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी, सारे के बारे में edaphology में ही पढ़ते हैं।
इसीलिए soil science के स्टडी को हम edaphology कहते हैं। pedology क्यों नहीं कहते हैं? Because pedology में हम केवल स्पेसिफिक टर्म यानी कि रॉक्स और ओरिजिन ऑफ soil के बारे में पढ़ते हैं, उसका फॉर्मेशन कैसे होता है उसके बारे में पढ़ते हैं। लेकिन edaphology में हम टोटल कंसेप्ट के बारे में पढ़ते हैं कि soil कैसे काम करता है, soil का प्रॉपर्टी क्या है, वो कैसे अपटेक में हेल्प करता है, कैसे उसका सारा कंसेप्ट soil का हम edaphology में पढ़ते हैं। इसलिए soil science के स्टडी को edaphology कहा गया है और रॉक्स के स्टडी को pedology कहा गया है। अब एक क्वेश्चन आ सकता है कि soil science के बारे में तो हमने बहुत सारी चीज़ पढ़ ली, लेकिन soil science का फादर कौन है ये हमें पता ही नहीं है, है ना। तो soil science का जो फादर है उनका नाम है वैसिली डोकुचेव। क्या है? वैसिली डोकुचेव। और स्टडी ऑफ soil science को क्या कहते हैं? edaphology। और edaphology क्यों कहते हैं मैं ये भी बता दिया। soil जो है डेराइव हुआ किससे? रॉक से डेराइव हुआ है। कैसे डेराइव हुआ है? ब्रेक डाउन होते होते वो डेराइव हुआ है। ब्रेक डाउन होते होते लाखों करोड़ों साल लग गए हैं और लास्ट स्टेज में पहुंचा है soil, ठीक। और किस प्रोसेस के थ्रू बना है? वेदरिंग प्रोसेस के थ्रू। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।